न्यायाधीशः आरक्षिणम अभियुक्तं च तम शवं न्यायालये आनेतुमादिष्टवान्। अभी संपूर्ण वृत्तांत को सुनकर न्यायाधीश ने आरक्षिणम आरक्षी को, अभियुक्तम च और जिस पर चोरी का अभियोग लगा हुआ था उसको, अर्थात उन दोनों को, आरक्षी को और चोर को, तम शवम उस शव को न्यायालये न्यायालय में आनेतुमादिष्टवान लाने का आदेश दिया। तम शवम यह जो शब्द है यह भी विशेषण विशेष से संबंध है। आ, इसमें स जो है विशेष्य है और तम जो है विशेषण है। तो आनेतुम आदिष्टवान, आनेतुम धन आदिष्टवान इति आनेतुमादिष्टवान, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तो न्यायाधीश ने आरक्षी और जिस पर चोरी का अभियोग लगा हुआ था उसको, अर्थात दोनों को, उस शव को लाने, न्यायालय में लाने का आदेश दिया। आदेशम प्राप्य उभौ प्राचलताम। अब न्यायाधीश के आदेश को प्राप्य, प्राप्त करके उभौ वे दोनों, कौन दोनों, आरक्षी और वह अभियुक्त, प्राचलताम चल पड़े। प्राप्य शब्द जो है यह भी कृदंत युक्त शब्द है। तो प्र धन आप धन ल्यप प्रत्यय, और इसका तात्पर्य होता है प्राप्त करके या पाकर। तत्रोपेत्य काष्ठ पटले निहितम पटाच्छादितम देहम स्कंधेन वहन्तौ न्यायाधिकरणं प्रति प्रस्थितौ। तत्रोपेत्य, तत्र धन उपेत्य इति तत्रोपेत्य, यहां पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। वहां पहुंचकर काष्ठ पटले, काष्ठ कहते हैं लकड़ी को, तो लकड़ी के पटल पर निहितम रखे हुए, पटाच्छादितम, पट धन आच्छादितम इति पटाच्छादितम, यह संधि और समास दोनों से युक्त पद है। तो पटेन आच्छादितम इति पटाच्छादितम, तृतीय तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ यहाँ। या पट धन आच्छादितम कहते हैं तो दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। तो पट से आच्छादित, पट कहते हैं कपड़ा को, देहम देह को स्कंधेन कंधे से, स्कंध कहते हैं कंधे को, वहंतौ वहन करते हुए, वहंतौ शब्द जो है यह सत्र प्रत्यय से युक्त शब्द है, द्विवचन में इसका प्रयोग हुआ है। तो वहन करते हुए इसका तात्पर्य हुआ न्यायाधिकरणम प्रति, न्यायाधिकारी के प्रति प्रस्थितौ प्रस्थान किए। तो उन दोनों को आदेश दिया गया था कि जाओ और उस शव को यहाँ न्यायालय में लेकर आओ। इस आदेश को प्राप्त करके वे दोनों चले गए और वहां पहुंचकर लकड़ी के पटल पर रखे हुए कपड़े से ढके हुए उस शव को, देहम उस शव को स्कंधेन कंधे से वहन करते हुए न्यायाधिकरणम प्रति न्यायालय की ओर प्रस्थितौ प्रस्थान किए। अर्थात वे दोनों वहां गए और वहां कपड़े ढके हुए उस शव को जो लकड़ी के पटल पर रखा हुआ था उसको अपने कंधों पर धारण करके वे न्यायालय की ओर प्रस्थान किए। अब दोनों अभियुक्त भी और वह आरक्षी भी, दोनों अपने अपने कंधों पर उस शव को जो लकड़ी के पटल पर रखा हुआ था लेकर न्यायालय की ओर जा रहे हैं। आरक्षी सुपुष्ट देह आसीत अभियुक्तश्च अतीव कृशकायः। वह जो आरक्षी था वह सुपुष्ट देह, सुपुष्ट देह आसीत, तो सुपुष्ट, सुपुष्ट देह धन आसीत इति सुपुष्ट देह, सुपुष्ट देह आसीत, यह संधि पद है। संधि विच्छेद करें तो रूप बनता है सुपुष्ट देह धन आसीत इति, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो आरक्षी जो था वह हट्टा कट्टा था, क्योंकि वह गांव में रहता था और गांव में रहकर पता नहीं इस तरह के कितने कृत्यों को वह करता था जिससे लोग अनजान थे, जानते नहीं थे। बढ़िया खाने पीने को भी मिलता था, बढ़िया रोजगार संपन्न था वह, और साथ ही कई अनैतिक कार्यों में भी संलग्न रहता था। इसलिए वह जो है हट्टा कट्टा था, सुपुष्ट देह था। अभियुक्तश्च, और जिस पर चोरी का अभियोग लगा हुआ था वह अतीव, अतिधन इव इति अतीव, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। ऐसे ही अभियुक्तश्च कह रहे हैं तो अभियुक्तः धन च, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो अभियुक्तश्च अतीव कृशकायः, कृश कहते हैं दुर्बल, जिस पर अभियोग लगा हुआ था वह निर्धन था, बहुत अधिक परिश्रम करता था, फिर भी कुछ ही पैसे वह कमा पाता था। तो बहुत अधिक परिश्रम करने से उसका जो शरीर है वह कैसा हो गया था? वह दुर्बल हो गया था। तो अभियुक्तश्च अतीव कृशकायः, अभियुक्त जो था वह कृशकाय था, अर्थात बहुत अधिक दुर्बल था। भारवतः भारी होते हुए शवस्य शव को स्कंधेन कंधे से वहन वहनम वहन करते हुए तत्कृते उसके लिए दुष्कर्म आसीत, उसके लिए दुष्कर था अर्थात कठिन था। तो भारवतः शवस्य स्कंधेन वहनम तत्कृते दुष्कर्म आसीत। देखिए, व्यक्ति का शरीर अलग होता है, लेकिन जब प्राण शरीर में न हो तो वह शरीर जो है भारी हो जाता है। तो ऐसा वह जो शव था वह भारी हो गया था और उस भारी शरीर को, उस भारी शव को, उस भारी लाश को अपने कंधे से वहन करना उस के लिए, किसके लिए? उस निर्धन व्यक्ति के लिए जो कृशकाय था उसके लिए दुष्कर्म आसित, दुष्कर था अर्थात कठिन था। दुष्कर्म संधियुक्त पद है, संधि अलग करें, दुधन करम इति दुष्कर्म, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है, अर्थात कठिनता से योग्य किए जाने योग्य वह कार्य था। तो वह व्यक्ति जो सुपुष्ट देह वाला था, हट्टा कट्टा था, वह तो बढ़िया मजे से चले जा रहा था, आनंद से जा रहा था, लेकिन यह निर्धन व्यक्ति, यह इसको भार लग रहा था, इसको दुख हो रहा था, इतना भारी है कैसे मैं ले जाऊंगा, इस तरह से वह सोच रहा था। और साथ ही साथ वह बीच बीच में क्रंदन करता था, अर्थात रुदन करता था, अरे रोको रोको, थोड़ा मेरा कंधा दुख रहा है, थोड़ा यहाँ रोक लेते हैं फिर चलेंगे, इस तरह की वह बातें करता था। तो स वह भार वेदनया क्रंदति स्म, वह उस भार की पीड़ा से, उस शव भार की पीड़ा से क्रंदति स्म, अर्थात वह क्रंदन करता था, अर्थात वह रुदन करता था, वह रोता था। लेकिन यह सुपुष्ट देह जो वाला जो आरक्षी था वह नहीं नहीं चलो चलो जल्दी चलो ऐसा करके उसको खींचता हुआ बलात् ले जा रहा था। यहाँ पर स्म का प्रयोग हुआ है। स्म यह भूतकालिक एक प्रत्यय है। किसी वर्तमान कालिक क्रिया के साथ में यदि स्म प्रत्यय का प्रयोग किया जाए तो उस वर्तमान कालिक क्रिया का अर्थ जो है भूतकालिक हो जाता है। जैसे क्रंदति, इसका तात्पर्य होता है रोता है, लेकिन यहाँ पर स्म का प्रयोग हुआ क्रंदति स्म, तो इसका तात्पर्य होता था, होता है रोता था, अर्थात वह भार की पीड़ा से रोता था, चिल्लाता था।
तस्य क्रंदनम, उसके तस्य क्रंदनम निशम्य मुदित आरक्षी तमुवाच, रे दुष्ट, तस्मिन् दिने त्वया अहम चोरिता या मंजूषा या ग्रहणात् वारितः। तो वह व्यक्ति जब क्रंदन करता था, वह रोता था, तो उसके उस क्रंदन को निशम्य सुन कर मुदित अर्थात आनंदित होता हुआ आरक्षी, वह आरक्षी था, वह तम वाच उसको बोला। क्या बोला? रे दुष्ट, अरे दुष्ट, तस्मिन दिने उस दिन, त्वया तुम्हारे द्वारा, अहम मैं, चोरिता या चोरी किए गए, मंजूषा या मंजूषा के ग्रहणात् वारितः पकड़ लिया गया। उस दिन मैं तुम्हारे द्वारा मैं चोरी किए गए मंजूषा के साथ पकड़ लिया गया था। इदानीम निज कृत्यस्य फलम भुंक्ष्व, और अब ये जितना घटनाक्रम हो रहा है सब उसी का फल है। तो इदानीम इस समय निज कृत्यस्य अपने कृत्य का, अपनी करनी का फलम भुक्ष्व अर्थात फल भोगो। यदि तुम मुझको उस दिन नहीं पकड़े होते तो तुम बढ़िया सुख से रहते, आराम से रहते, तुम्हारे पास कोई विपत्ति नहीं आती। लेकिन तुमने मुझको पकड़ लिया गया, तुम्हारे द्वारा मैं पकड़ लिया गया, इसलिए सारी विपत्ति अब तुम पर आई है। अब इसलिए अब जो भी होगा वो सबका फल तुम भोगो। ऐसा वह आरक्षी उस निर्धन व्यक्ति को जो कृशकाय था उसको कहने लगा। और फिर आगे कहता है, क्या कहता है? अस्मिन चौर्याभियोगे त्वं वर्षत्रयस्य कारादंडम लप्स्यसे। अस्मिन इस चौर्याभियोगे, इस चोरी के अभियोग में अर्थात इस चोरी के आरोप में, त्वं तुमको, वर्षत्रयस्य तीन वर्ष की कारादंडम, कारादंड अर्थात जेल में या कारागार में लप्स्य से प्राप्त करोगे। तो इस चोरी के अभियोग में तुम तीन वर्षों का कारा कारागार प्राप्त करोगे, अर्थात कारावास में तुम्हें तीन वर्ष व्यतीत करना होगा। ऐसा वह आरक्षी उस निर्धन व्यक्ति को कह रहा है।
तो लप्स्य से यह जो पद आया है, लब धातु, लिट लकार, मध्यम पुरुष, एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है प्राप्त करोगे, तुम प्राप्त करोगे। इति ऐसा प्रोच्य कहकर उच्चैः अहसत, ऐसा कहकर वह बड़ी जोरों से हंसने लगा। प्रोच्य, प्रधन उच्च इति प्रोच्य, यहाँ गुणस्वर संधि का प्रयोग हुआ है। अहसत, अहसत यह एक क्रियापद है। इस क्रियापद में हस धातु है, लंग लकार, प्रथम पुरुष, एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है हंसा, वह हंसा। तो इति प्रोच्य ऐसा कह के वह जोरों से हंसा। क्या कह करके हंसा? उसने कहा कि इस चोरी के अभियोग के कारण तुमको तीन वर्ष का कारागार प्राप्त होगा, ऐसा कहकर वह बड़ी जोरों से हंसा। यथा कथंचित उभौ सवमानीय एकस्मिन् चत्वरे स्थापितवन्तौ। यथा कथंचित जिस किसी भी प्रकार से, उभौ वे दोनों, सवमानीय सवम आनीय, सव, सव मतलब सव को, आनीय मतलब लेकर, एकस्मिन एक चत्वरे, चत्वरे कहा जाता है चौरा को। जैसे हम घर को सामने देखते हैं, गांव में देखते हैं, लोगों के घर के सामने बैठने के लिए जो स्थान बनाया गया होता है मकान से लगा हुआ, ये क्या कहलाता है? ये चौरा कहलाता है। जैसे आप चित्र में देख भी पा रहे हैं। तो ऐसे ही एक चौरे पे स्थापित वंतौ, उन दोनों ने उस शव को जैसे तैसे करके लाए और ला करके एक चौरा में रख दिए। तो इस तरह से वे दोनों अब उस शव को तो ले आए, फिर आगे क्या करते हैं, आइए देखते हैं। न्यायाधीशेन पुनस्तौ घटनायाः विषये वक्तुमादिष्टौ। अब वो दोनों आए, शव को लेकर एक बाहर चौरा में रख दिए, चबूतरा बना हुआ था वहां रख दिए और फिर न्यायालय में गए। तो न्यायाधीशेन, न्यायाधीश के द्वारा, पुनस्तौ, पुनः धनतौ इति पुनस्तौ, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। घटना या विषय, घटना के विषय में वक्तुम आदिष्टौ, बोलने के लिए आदेश दिया गया। तो न्यायाधीशेन, न्यायाधीश मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है न्यायाधीश के द्वारा। पुनस्तौ, फिर से उन दोनों को, घटना या विषय, घटना के विषय में, वक्तुम आदिष्टौ, यहाँ पर वक्तुम धन आदिष्टौ, संधि हुई है, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तो उन दोनों को फिर से घटना के विषय में आ, कहने के लिए आदेश दिया गया। अर्थात न्यायाधीश ने कहा कि चलिए ठीक है, तुमने मेरा काम कर दिया, मैंने जो कहा था उसको ले आए। अब क्या हुआ था, क्या कह रहे थे, क्या क्या घटना हुआ, ये फिर से एक बार कहो, ऐसा न्यायाधीश ने कहा। तो आरक्षिणी निज पक्षम प्रस्तुतवती आश्चर्यम घटत ससवः प्रावारकम सार्य न्यायाधीशमभिवाद्य निवेदितवान। अब जैसे ही आदेश प्राप्त हुआ न्यायाधीश का, तो आरक्षिणी आरक्षिणी के आरक्षी के द्वारा निज पक्षम अपना पक्ष प्रस्तुतवती प्रस्तुत किया। अब वो अपना पक्ष जो है प्रस्तुत करने लगा। अब वो जब अपना पक्ष प्रस्तुत कर रहा था तभी आश्चर्यम घटत, तभी आश्चर्यम धन अघटत इति आश्चर्यम घटत, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। आश्चर्य घटित हुआ, अर्थात एक अनोखी घटना फिर हो गई। ससवः, यहाँ भी संधि है, सह धन सवह इति ससवः, विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। वह सव प्रावारकम सार्य, प्रावारकम धन अपसार्य, अपसार्य इति प्रावारकम सार्य, प्रावारक कहते हैं उस आच्छादक को, अर्थात जिस पे उसको ओढ़ाया गया था, जिसको ढका गया था, तो उस ढके हुए कपड़े को अपसार्य हटाकर न्यायाधीशम अभिवाद्य, न्यायाधीशम धन अभिवाद्य इति न्यायाधीशमभिवाद्य, न्यायाधीश को अभिवाद्य अभिवादन करके निवेदितवान कहने लगा। देखिए, अभी वह आरक्षी था, वह अपना पक्ष प्रस्तुत कर रहा था और तभी आश्चर्य घटित हुआ। वह शव जो है जिस कपड़े से उसको ढका गया था उस कपड़े को हटा करके उठ करके न्यायाधीश का अभिवादन करके न्यायाधीश से कहने लगा। क्या कहने लगा? मान्यवर, एतेन आरक्षिणा अध्वनि यदुक्तम तद वर्णयामि। महोदय, इस आरक्षी के द्वारा अध्वनि, अध्वनि कहते हैं मार्ग में, तो मार्ग में यदुक्तम जो कहा गया है तद वर्णयामि, उसका मैं वर्णन करता हूं। तो मान्यवर, इस आरक्षी ने रास्ते में जो कुछ कहा है उसका मैं आपके सामने वर्णन करता हूं। क्या कहा?
न्यायाधीश ने पूछा। तब वह जो शव था, जो अपना कपड़ा हटाकर अब न्यायाधीश के समक्ष आ गया और बोल रहा है, वह कहता है, क्या कहता है? त्वया अहम चोरिता याह मंजुषा याह ग्रहणात् वारितः, तुम्हारे द्वारा मैं चोरी किए गए मंजुषा से पकड़ लिया गया। अतः निज कृत्यस्य फलम भुंक्ष्व, इसलिए तुम अपने कृत्य का अर्थात तुम अपनी करनी का फल भोगो। अस्मिन चौर्याभियोगे, इस चोरी के अभियोग में त्वम तुम वर्ष त्रयस्य तीन वर्षों का कारादंडम अर्थात कारादंड या कारावास लप्स्य से प्राप्त करोगे इति। तो ऐसा इसने मार्ग में कहा, ऐसा उस जो जो शव था, जो लाश था, वह उठ करके न्यायाधीश से निवेदन करता है कि मार्ग में इस आरक्षी ने ऐसा ऐसा कहा है। अब जब वह लाश ही इस तरह से उठकर बैठ गया और न्यायाधीश से निवेदन करने लगा, तब तब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। तो न्यायाधीश न्यायाधीश ने आरक्षिणे आरक्षी को कारादंड मादिश्य कारावास का आदेश देकर तम जन्म और उस व्यक्ति को ससम्मानम सम्मान पूर्वक मुक्तवान मुक्त किया। देखिए, यह जो उपाय था, जो घटनाक्रम हुआ, वास्तव में वह सब कुछ नहीं था। न्यायाधीश ने एक युक्ति लगाई और किसी व्यक्ति को वहाँ उस लकड़ी के पटल पर शव के रूप में लिटा दिया और एक कपड़े से उसको ढककर रख दिया। फिर न्यायालय में किसी अपने कर्मचारी को ही यह पहले ही कह दिया था कि जिस समय ये लोग अपना घटनाक्रम कहते रहेंगे उस समय तुम आकर मुझको ऐसा ऐसा कहना, मैं ऐसा करूँगा, फिर उससे सच्चाई क्या है, क्योंकि अभी तक मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है, तो मुझको प्रमाण की आवश्यकता है। तो ऐसा करके न्यायाधीश बंकिम चंद्र ने ये उपाय किया और उसके फलस्वरूप जो सच्चाई थी वह सामने आई। और सच्चाई सामने आने पर न्यायाधीश ने उस आरक्षी को जो वास्तव में दोषी था उसको कारा दंड दिया, अर्थात उसको दंड दिया, उसको कारागार में भेज दिया, कारावास में भेज दिया। और वह व्यक्ति, वह निर्धन व्यक्ति जो ईमानदार था, वह समय का पीड़ित था, भाग्य की गति का मारा हुआ था, जो अब यहाँ अभियुक्त बन गया था, उसको दोष मुक्त किया और ससम्मानम सम्मान पूर्वक उसके अभियोग से उन्हें मुक्त किया। अतएवोच्यते, क्या? अतएव उच्यते, अतः एव धन उच्यते इति अतएव उच्यते, अतः धन एव, यहाँ व्यंजन संधि। इसी तरह से एव धन उच्यते, यहाँ गुणस्वर संधि का प्रयोग हुआ। तो इसलिए कहा गया है, क्या कहा गया है? दुष्कराण्यपि कर्माणि मति वैभवशालिनः नीतिं युक्तिं समावलंब्य लीलैव प्रकुर्वते। आइए, इस श्लोक, यह जो श्लोक है इसमें जो बातें कही गई हैं इन्हें तो हम समझेंगे ही। सबसे पहले व्याकरणिक तत्वों को देखते हैं। दुष्कराण्यपि, दुष्कराणि धन अपि इति दु, हाँ, दुह धन कराणि धन अपि इति दुष्कराण्यपि, दुह धन कराणि, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। कराणि धन अपि, यहाँ पर यण स्वर्ण संधि का प्रयोग हुआ। कर्माणि कर्म शब्द है और यह बहुवचन का रूप है, कर्मों को अर्थात द्वितीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। मति वैभवशालिनः, मति वैभव से संपन्न लोगों के द्वारा नीति युक्तिम समावलंब्य, सम धन अवलंब्य इति समावलंब्य, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो मति वैभवशालिनः, जो बुद्धि, प्रखर बुद्धि वाले जो लोग होते हैं, बुद्धि वैभव से संपन्न लोग होते हैं, उनके द्वारा नीति युक्तिम, नीति की युक्ति लेकर, अर्थात उचित नीति, नीति युक, नीतिम युक्तिम समावलंब्य, उचित नीति का आश्रय लेकर, उचित नीति का सहारा लेकर, दुष्कराणि अपि कर्माणि, अर्थात बहुत अधिक कठिनता से किए जाने वाले कार्यों को भी लीलयैव, लीला में ही अर्थात खेल खेल में ही प्रकुर्वते कर देते हैं। अर्थात जो बुद्धिमान लोग होते हैं, बुद्धि संपन्न लोग होते हैं, ये विभिन्न नीतियों का उपयोग करते हुए, विभिन्न नीतियों का सहारा लेते हुए कठिन से कठिन कार्यों को भी लीला के माध्यम से अर्थात खेल खेल में ही सहज रूप में संपन्न कर देते हैं। जैसे हमने इस पाठ में देखा विचित्र साक्षी में कि यहाँ जो न्यायाधीश है बंकिम चंद्र जी, उन्होंने खेल खेल के माध्यम से ही उस जटिल समस्या को, जिसका कोई प्रमाण नहीं था, कोई साक्ष्य नहीं था, उसका उन्होंने किस तरह से सरल रीति से एक निष्कर्ष निकाला, एक उपाय किया और साक्षात प्रमाण उन्होंने अपने सामने उपस्थित किया और फिर वो सही निर्णय करने में समर्थ हुए। तो इस तरह से कहने का तात्पर्य यह है कि जो बुद्धिमान लोग होते हैं वे नीति की बातें करते हैं और नीति की बातें करते हुए जटिल से जटिल स्थितियों में भी उचित रास्ता वे निकाल लेते हैं, या कहें कि कठिन से कठिन स्थितियों में भी उचित समाधान वे प्राप्त कर ही लेते हैं। आ, या कहें कि बातचीत एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से हम विभिन्न कठिन स्थितियों में भी मार्ग बना सकते हैं। इसलिए हमें हमेशा संवाद की स्थिति निर्मित करनी चाहिए। यह हमें इस पाठ से शिक्षा मिलती है।